नमस्कार दोस्तों, competition Community में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं हेमंत प्रधान और जैसा कि आप सभी को पता है, CGPSC के इतिहास में या कहें तो छत्तीसगढ़ के इतिहास में पहली बार CGPSC मेंस का प्रिपरेशन पूरी तरह से निःशुल्क आप घर बैठे उच्च गुणवत्ता युक्त तैयारी कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको पता होगा competition Community के द्वारा स्टार्ट किया गया एक खास initiative CGPSC mains programme YouTube एवं competition Community की वेबसाइट के माध्यम से आप लोगों को प्रोवाइड की जा रही है और यह सेवा पूरी तरह से निःशुल्क है, तो जरूर इसका लाभ उठाएं। हमको बड़ी खुशी हो रही है कि जितने भी हम मेंस के पेपर में क्वेश्चंस अपलोड कर रहे हैं, लगातार स्टूडेंट्स बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे हैं और सबसे खुशी की बात है कि लगातार वो आंसर राइटिंग कर रहे हैं। और आपको पता होना चाहिए कि आंसर राइटिंग के बिना आप उत्तर में वो परफेक्शन नहीं ला सकते कि आपको अच्छे मार्क्स मिले। तो मैं ऐसे सभी CGPSC एस्पिरेंट से आग्रह करूंगा, अगर वो आंसर राइटिंग के फील्ड में अभी भी नहीं उतरे हैं तो जल्द से जल्द आप आंसर राइटिंग करें और आंसर राइटिंग करके अपने आंसर का फीडबैक प्राप्त करें, या कहें तो आप एक सटीक आंसर कैसे लिखें उसकी ओर क्रमशः आप आगे बढ़ें। जैसा कि इसके पूर्व के लेक्चर्स में Nikhat ma'am, Akash sir, Satyendra sir, Anand sir, Khushboo ma'am के द्वारा ऑलरेडी काफ़ी सारे गाइडलाइंस दी जा चुकी है कि सही आंसर, सटीक आंसर, अच्छी गुणवत्ता वाले आंसर कैसे लिखने हैं। तो मैं आप लोगों से पुनः आग्रह करूंगा आप उनके गाइडलाइंस को फॉलो करें और अकॉर्डिंगली आप एक अच्छे आंसर लिखने की ओर आगे बढ़ें। तो जैसे कि सभी पेपर्स की खास विशेष रणनीति होती है, मैं आपसे एसोसिएट रहूंगा पेपर फोर में भाग एक और भाग तीन से। तो भाग तीन का आज एक महत्वपूर्ण टॉपिक ऊर्जा प्रौद्योगिकी का पार्ट आज हम देखने वाले हैं कि उससे संबंधित कैसे प्रश्न बनते हैं, उसके सही आंसर किस प्रकार लिखे जाने चाहिए और कहें तो आप कि पेपर फोर की रणनीति किस प्रकार आगे बढ़ेगी। ठीक है, तो आइए हम विदाउट वेस्टिंग टाइम इसकी ओर आगे बढ़ते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं थोड़ा सा एक इस पेपर की बारे में दो मिनट कुछ बताना चाहूंगा। आगे बढ़ने से पहले इस पेपर के बारे में तीन महत्वपूर्ण बातें मैं भी आपसे शेयर करना चाहूंगा। वह ये कि पेपर में साइंस एंड टेक्नोलॉजी का जो क्वेश्चन होता है उसे इस प्रकार समझें, जैसे कि आप कोई भी प्रश्न को समझें और सारगर्भित उत्तर लिखें, बिल्कुल भी एलाबोरेटिव फॉर्म यानी कि विस्तार पूर्वक इसको लिखने की कोशिश ना करें। जब तक आप उसके तथ्य के साथ न्याय कर रहे हैं तो बिल्कुल लिखिए उसे, लेकिन आप अनावश्यक मतलब पेज भरने का प्रयास बिल्कुल ना करें, क्योंकि ये साइंस का पार्ट है। ठीक है, सारगर्भित उत्तर कैसे लिखना अभी हम पहले ही प्रश्न से उसे क्लियर कर लेंगे। दूसरा, आप जो भी प्रश्न पूछा जाता है उसकी परिधि को बिल्कुल भी क्रॉस ना करें, यानी कि उसकी पेरीफेरी से बाहर लिख के अननेसेसरी आप अपना बर्डन मत बढ़ाएं, अपना टाइम वेस्ट ना करें पेपर में। तो सबसे पहले उसकी परिधि को समझें और उस परिधि के अंदर ही बहुत सारे जितने भी आवश्यक तथ्य हैं सबको लिखें। आंकड़ों का अपना एक विशेष महत्व होता है। तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी में साइंस जो पार्ट है तो वो तो स्टैटिक पार्ट होता है, लेकिन जब इसके टेक्नोलॉजी वाले पार्ट में आते हैं, प्रौद्योगिकी वाले भाग में आते हैं, जो खासकर आपके पेपर फोर का भाग तीन का पार्ट है, उसमें अगर आप देखेंगे तो टेक्नोलॉजी पार्ट है और इन्वायरमेंट पार्ट है, तो उसमें कोई स्टैटिक मिलेगा, कोई डायनेमिक मिलेगा। तो आपको दोनों का समावेश करना है, यानी कि current affairs के आंकड़े उसमें डालने आवश्यक है, साथ ही साथ उसके जो बेसिक तथ्य हैं वो तो डालना ही है आपको। ठीक है, तो आइए हम चलते हैं इन चीजों को इंप्लीमेंट करते हुए क्वेश्चंस की ओर। तो आपको स्क्रीन पे पहला क्वेश्चन दिख रहा होगा कि सौर ऊर्जा को परिभाषित करें और उनसे संबंधित उपकरणों के नाम लिखें। ठीक है, तो क्या है, define the solar energy and write the name of major solar equipments. तो इसका आंसर क्या है, देखिए आप इसमें खासकर जैसे मैं Discussion Community के पोर्टल पे देख रहा था, काफी सारे स्टूडेंट्स ने अच्छे अच्छे आंसर लिखे, तो उनमें से कुछ का नाम भी मैं लेना चाहूंगा जो बाकी सभी प्रश्नों में उनका पार्टिसिपेशन भी रहा है। आकांक्षा पांडे, मधुलिका डिक्सेना, आशीष कुमार, संतोष पटेल, अभिषेक पुरी, दीपक कुमार, ऐश्वर्या पांडे, शुभम जैन, साक्षी मित्तल, आशीष दुबे। तो इन सभी स्टूडेंट्स के अलावा भी काफी सारे लोगों ने लिखा है, लेकिन कुछ के आंसर्स को मैं ऑब्जर्व कर रहा था तो थोड़ा सा और रिक्वायरमेंट, थोड़ा सा और बेटरमेंट की जरूरत है। बट अल्टीमेटली क्या है, वो उन्होंने स्टार्ट तो कर दिया है, तो धीरे धीरे वो अपनी परफेक्शन की ओर आगे बढ़ेंगे बिल्कुल। ठीक है, तो इन्होंने उत्तर लिखा है, आप भी उत्तर लिखें और उत्तर लिखने के बाद कुछ गलतियां डेफिनेटली सामने आएंगी और वो गलतियां आप पेपर में बिल्कुल नहीं करेंगे क्योंकि वो अब यहीं से पकड़ में आ जाएगी। ठीक है, तो पहले क्वेश्चन का आंसर कैसे होगा? तो पहले क्वेश्चन सौर ऊर्जा क्या है पूछा गया है, तो आप बहुत सारे स्टूडेंट लिखा है सौर, सूर्य से प्राप्त ऊर्जा सौर ऊर्जा है और विकिरणों के रूप में प्राप्त होती है, this and that that. ठीक है, तो इस टाइप के क्वेश्चंस में आप ऐसे दो नंबर के मार्क्स के क्वेश्चन है, दो मार्क्स के क्वेश्चन है, तो आसानी से दो मार्क्स पाना कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि आप थर्टी वर्ड्स में लिखें, लेकिन आपको अपनी एक सीमा या अपने उत्तर का एक लेवल डिसाइड करना ही होगा, क्योंकि आपका जो उत्तर है उसकी झलक दिख जाती है। ठीक है, तो वो क्या होगा एक अच्छा आंसर? तो जैसे मैं इसमें उसे दूसरे प्रकार से इस प्रकार कह सकता हूं, हो सकता है बाकी लोग भी दूसरे प्रकार के कहें, उत्तर सभी का उत्तर सेम हो नहीं हो सकता, उनके उत्तर भी सही हो सकते हैं। ठीक है, बट यहाँ पे देखिए कि सूर्य के नाभिक में क्या होता है बेसिकली, वो ऊर्जा कहाँ से प्रोड्यूस होती है, न्यूक्लियर फ्यूजन के थ्रू, नाभिकीय संलयन के थ्रू। तो उसे इस प्रकार लिख लें, सूर्य के नाभिक में नाभिकीय संलयन के फलस्वरूप उत्पन्न असीमित ऊर्जा, मैं रिपीट करता हूं, सूर्य के नाभिक में नाभिकीय संलयन यानी कि न्यूक्लियर फ्यूजन के फलस्वरूप उत्पन्न असीमित मात्रा में ऊर्जा विकिरणों के माध्यम से फोटान के रूप में पृथ्वी पर पहुंचती है, यही सौर ऊर्जा है। ठीक है, तो ये एक विज्ञान की भाषा में दिया गया उत्तर है। ठीक है, उसे नॉर्मल भाषा में अगर लिखें तो अलग हो सकता है। तो इस प्रकार अच्छे शब्दों का प्रयोग करते इसका उत्तर लिख सकते हैं। अब एक्स्ट्रा पॉइंट क्या ऐड करेंगे कि सूर्य की से प्राप्त ऊर्जा स्वच्छ ऊर्जा है एवं अक्षय ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत है। ठीक है, it is the clean energy and it is the biggest source of renewable energy. ये क्लियर हो गया, तो ये पार्ट कर लें। उसके बाद क्या है, दूसरा क्या दिया है, एग्जाम्पल पूछा है, तो एग्जाम्पल में आप लिख लें कि सबसे आसान आप क्लास टेंथ की क्लास में पढ़े, क्लास टेंथ की बुक में पढ़े होंगे सोलर कुकर के बारे में। तो सोलर, सोलर कुकर है, सोलर पैनल है, ठीक है, या कह सकते हैं कि जो सोलर का जो थर्मल पार्ट है, जिसमें कि क्या जरूरत होता है बेसिकली कलेक्टर या संग्राहक, और उसमें और क्या जरूरत होता है रिसीवर या कलेक्ट रिसीवर। ठीक है, तो ये बेसिकली इसके एग्जाम्पल हो सकते हैं। ठीक है, तो मैंने क्या कहा, सोलर कुकर, सौर पैनल या सोलर थर्मल सेल। ठीक है, तो इस प्रकार दो तीन उपकरण के नाम लिख सकते हैं। इसके अलावा वैसे तो देखा जाए तो और भी इसमें लिखा जा सकता है, थोड़ा इलाबोरेट करें तो आप मान लो चार नंबर के क्वेश्चन आता तो इसे और दूसरे रूप में लिख सकते थे। उनकी जो एप्लीकेशंस हैं, जैसे सौर पैनल, सौर पैनल किससे बना होता है, सिलिकॉन से बना होता है, और सिलिकॉन का जो शुद्धतम प्योर फॉर्म होता है पॉलीसिलिकॉन होता है। तो पॉलीसिलिकॉन के बारे में यानी कि सौर पैनल का फोटोवोल्टिक सेल के बारे में थोड़ा लिख लें, है ना, और उसके बाद सोलर थर्मल जो एप्लीकेशन है उसके बारे में लिख लें, या सोलर पॉन्ड के बारे में लिख सकते हैं। तो ये थोड़ा इलाबोरेटिव फॉर्म है, लेकिन थर्टी वर्ड में आप डेफिनेशन मैंने बताया और एग्जाम्पल पुट कर दिए, that's it, thirty word clear. Okay, इसके बाद आप प्रश्न नंबर दो की ओर चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टू अगर आपको देख रहे होंगे स्क्रीन पे, नवीनीकृत और अनवीनीकृत ऊर्जा क्या है, उदाहरण सहित बताइए। What is the renewable and non renewable energy, explain with examples. वापस से इसकी पेरीफेरी को समझिए, उसमें क्या है, सीधा सीधा पूछा है renewable and non renewable energy क्या है, नवीनीकृत और अनवीनीकृत ऊर्जा क्या है, सीधा एग्जाम्पल पूछा है। आपको इसमें चार नंबर के क्वेश्चन है, सिक्सटी वर्ड्स हैं, तो आराम से इसको लिखा जा सकता है। तो रिन्यूएबल एनर्जी क्या है सुन लीजिए, ऊर्जा का ऐसा रूप जो पूरी तरह से स्वच्छ होता है और उसे एक बार यूज करने के बाद दोबारा फिर से प्राप्त किया जा सकता है, तो वह क्या है? रिन्यूएबल हो गया, नवीनीकृत हो गई, तो उसे ही क्या कहते हैं? नवीनीकृत ऊर्जा। मैं फिर से रिपीट करूंगा, ऊर्जा का वह रूप जो एक बार दोहन करने के पश्चात उसे पुनः प्राप्त किया जा सकता है एवं वह स्वच्छ ऊर्जा होती है, वह क्या है आपका? नवीनीकृत ऊर्जा होती है। इसे अक्षय ऊर्जा भी कहते हैं, गैर परंपरागत ऊर्जा भी कहते हैं, वैकल्पिक ऊर्जा भी कहते हैं। तो इस प्रकार आप इसका डेफिनेशन आप समझ गए। और <clears throat> अच्छी बात क्या है, यह कभी भी समाप्त नहीं होती या समाप्त होने के चांसेस काफी कम रहते हैं। तो ये दो तीन चीजों को आप उल्लेख कर लीजिए। एग्जाम्पल में क्या कर लिखेंगे, सौर ऊर्जा यानी सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी यानी पवन ऊर्जा, ठीक है, तापीय ऊर्जा थर्मल एनर्जी, ओशन एनर्जी समुद्रिक ऊर्जा, टाइडल एनर्जी ज्वार, ज्वारी ऊर्जा, ठीक है। स्मॉल हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट जो होता है वो भी आपका रिन्यूएबल एनर्जी में ही आता है। छोटे पनबिजली वाले जो प्लांट्स होते हैं वो भी उसी के थ्रू जो प्रोड्यूस ऊर्जा होती है वो भी इसी में आता है। एक अपवाद है इसमें, एक्सेप्शन क्या है कि न्यूक्लियर एनर्जी, न्यूक्लियर एनर्जी किससे होता है? बेसिकली न्यूक्लियर एनर्जी क्या है, जितने भी रेडियो एक्टिव एलिमेंट से प्राप्त होता है, जैसे कि थोरियम, प्लूटोनियम, यूरेनियम आदि, तो वो तो एक दिन में समाप्त हो जाएगा। इसलिए ये क्या है, अनवीकरणीय ऊर्जा है, नॉन रिन्यूएबल एनर्जी है, बट यह गैर परंपरागत ऊर्जा है, यानी कि नॉन कन्वेंशनल एनर्जी है। मोस्टली क्या होता है, नॉन कन्वेंशनल एनर्जी क्या होता है, रिन्यूएबल होता है, बट ये एक्सेप्शन है, ध्यान रखिएगा इसे, ठीक है। तो रिन्यूएबल एनर्जी के बारे में आप समझ गए। अब बात करते हैं non renewable energy. Non renewable energy ऊर्जा का वह रूप जो जिसे हम प्रयोग करते हैं और प्रयोग करने के बाद वह भविष्य में उसकी पूर्ति होने की संभावना काफी कम होती है। फॉर एग्जाम्पल आपके पेट्रोलियम प्रोडक्ट, क्रूड ऑयल, ठीक है, आ, ये कोल माइंस, या कोल जो होता है कोल माइन से निकलने वाला, तो जो कोयला है वह एक बार यूज कर रहे हैं, धीरे से वो क्या समाप्त हो जाएगा। नेचुरल गैस, नेचुरल गैस कहाँ से प्राप्त किया जाता है? तो माइंस के द्वारा जब हम एक्सट्रैक्शन करते हैं, निष्कर्षण या दोहन करना हम जब चालू करते हैं, उस दौरान होता क्या है कि उस दौरान क्या होता है कि गैस के भी भंडार मिलते हैं। तो वही क्या है, बेसिकली प्राकृतिक गैस है, तो वह भी क्या है आपका, उसकी पूर्ति नहीं की जा सकती, क्योंकि एक बार इनका दोहन करने के बाद सैकड़ों लाखों वर्ष लग जाते हैं। तो ऊर्जा का वह रूप जो एक बार हम प्रयोग करते हैं, प्रयोग करने के बाद वो संसाधन वापस पूर्ति योग्य होने ना हो पाए, ठीक है, या उसके लिए काफी लंबा समय लगे, तो वह क्या है, अनवीकरणीय ऊर्जा है, ठीक है, यानी कि परंपरागत सोर्स है। इसके एग्जाम्पल मैंने आपको बता ही दिया, ठीक है, पेट्रोलियम, क्रूड ऑयल या कोयला, ये सब चीजें इसके एग्जाम्पल हैं। और याद रखिएगा एक और महत्वपूर्ण पॉइंट, अनवीकरणीय ऊर्जा पर्यावरण हितैषी नहीं होते, यानी पर्यावरण के प्रति ये संवेदनशील नहीं होते, यानी कि वो नुकसान पहुंचाते कहना चाहिए, ठीक है। जबकि नवीकरणीय ऊर्जा क्या है, स्वच्छ ऊर्जा, हमने क्लियर ही मैसेज दे दिया था, वह क्या पर्यावरण को नुकसान नहीं पहुंचाता। ये क्लियर हो गया। तो इस प्रकार आप इसके उत्तर लिख सकते हैं, क्योंकि आपकी इस वर्ड लिमिट 60 है। मान लो ये 8 नंबर का क्वेश्चन आता है, तो 8 नंबर के क्वेश्चन में अगर आप इसे पूछा जाए तो सभी जो एनर्जी है, एनर्जी के कुछ कुछ आंकड़े इसमें समाहित कर लें कि जैसे आज देखते हैं कि नवीकरणीय ऊर्जा में हमारे लिए सबसे बड़ा जो हमारा जो ऊर्जा लक्ष्य है कि आने वाले समय में हम रिन्यूएबल एनर्जी की मात्रा को बढ़ाने वाले हैं और नॉन रिन्यूएबल एनर्जी की मात्रा को घटाने वाले हैं। जैसे आज 60% से ऊपर है क्या non renewable energy, but renewable energy क्या है, उसकी मात्रा 21% के आसपास है, तो उसे हम क्या करेंगे, उसे हम एक चौथाई की ओर ले जाएंगे, ठीक है। एक चौथाई से और आगे जाके हम क्या है, उसकी एक तिहाई की ओर ले जाएंगे। तो इस प्रकार इसका आगे आने वाला हमारा भविष्य जो है नवीकरणीय ऊर्जा की ओर है। इस प्रकार इसका आंसर आप थोड़ा सा विस्तार पूर्वक भी लिख सकते हैं। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की ओर। आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, नाभिकीय ऊर्जा का देश में विकास एवं उपयोगिता पर चर्चा करें। Discuss the development and utility of nuclear energy in the country, ठीक है। तो इस प्रकार के प्रश्न को अगर आप देखें तो आपको याद होगा दोस्तों, जब मोबाइल कोर्स के समय में हमने एक काफी महत्वपूर्ण लेक्चर देखा था न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के बारे में। तो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी में मोबाइल कोर्स में हम काफी विस्तार पूर्वक चर्चा किए थे कि इसका उद्गम कैसे हुआ, विकास कैसे हुआ, विकास के बाद आज का प्रेजेंट सिनेरियो क्या है, ठीक है। तो मोबाइल कोर्स इसका एक काफी महत्वपूर्ण भाग है, इस क्वेश्चन को अगर आप डील करते तो, ठीक है। तो आइए इसे किस प्रकार हम इसका उत्तर लिखें उसकी ओर बढ़ते हैं। तो जैसे कि आप मैं जो बताई गई तीन बातों पर यहाँ पे इसे अप्लाई करिए। पहला क्या है कि प्रश्न को समझें, प्रश्न में क्या समझ आ रहा है, नाभिकीय ऊर्जा का देश में विकास, तो आप उसका उद्गम से लेके विकास देखेंगे, क्योंकि उद्गम होगा तभी विकास होगा, ठीक है। तो विकास को आप देखेंगे, उसके बाद उसकी उपयोगिता। तो प्रश्न को हम समझ गए, विकास और उपयोगिता को हमको लिखना है, ठीक है, यूटिलिटी एंड डेवलपमेंट को लिखना है। उसके बाद परिधि के अंदर ही लिखें, तो उसके परिधि के अंदर क्या-क्या चीजें हो सकती है। आपको पता है father of nuclear technology in India doctor Homi Jehangir Bhabha. 1948 में परमाणु ऊर्जा आयोग एटॉमिक एनर्जी कमीशन का स्थापना हुआ था।
उसके बाद 1954 में परमाणु ऊर्जा विभाग बना और विभाग बनने के बाद क्रमशः हम मतलब उसी दौरान क्या भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर भी बना था। कब? ड्यूरिंग न्यूक्लियर, ड्यूरिंग परमाणु ऊर्जा कमीशन के दौरान। उसके बाद क्या है, जैसे जैसे हम आगे बढ़ते गए, विभाग बना, विभाग बनने के बाद हमको आ, ऐसी टेक्नोलॉजी लाने की जरूरत महसूस हुई कि भारत में परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम चलाया जाए। तो परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम को अगर देखते हैं तो वो तीन चरणों में डिवाइड है भारत में। पहला चरण क्या है? पहला चरण ये है, ऐसी टेक्नोलॉजी लाएं जो यूरेनियम बेस्ड थी और यूरेनियम भारत में था नहीं तो हमको इंपोर्ट करना पड़ता। तो ये पहला चरण आप देखेंगे। दूसरा चरण क्या था कि हम एक उससे एडवांस टेक्नोलॉजी लाने की कोशिश किए, तो हम क्या है, ट्रीटेड यूरेनियम यानी कि परिष्कृत यूरेनियम और प्लूटोनियम का यूज करना हमने प्रारंभ किया। और तीसरे चरण की टेक्नोलॉजी क्या थी, हम थोरियम और यूरेनियम 233 यानी कि यूरेनियम 233 का मदद की मदद से हम तीसरे चरण की टेक्नोलॉजी लाए। तो इसके उत्तर में क्या जरूरी फैक्ट होते हैं उसे हम देखते हैं यहाँ पे। पहला, इसका जो होना चाहिए उद्गम यहाँ से लिखे भाभा से, ठीक है, डॉक्टर भाभा से हम लिखें कि उनका योगदान अविस्मरणीय है और इसलिए इनके जनक हैं। दूसरा, <coughs> परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम के तीन चरण, इसे जरूर लिखें। इसके बाद थोड़ा सा उल्लेख पोखरण का करना ना भूलें, क्योंकि विकास शब्द जुड़ा है। तो हमने पहली बार जब पोखरण किया, पोखरण वन से लेके पोखरण टू के बीच में हमारे विकास का क्रम ही तो है। और पोखरण वन के पहले भी हम क्या किए, उसकी ओर आगे बढ़े, तो वो भी विकास ही है। तो पोखरण टू हम सफल थे। पोखरण टू में हम सफल इसलिए हुए क्योंकि हमने पास में कुछ ऊर्जा विकास की सीढ़ियां चढ़ी। हो सकता है उस दौरान हमको बहुत सारी चुनौतियां फेस करनी पड़ी, लेकिन आप पोखरण का उल्लेख कम से कम एक लाइन जरूर करें कि पोखरण वन की चुनौतियों के बाद हम पोखरण टू में सफल हुए। वह अपने आप में भारत में न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी का विकास है। और पोखरण टू के बाद तो समझिए भारत की जो जर्नी है या भारत का कहना है जो परमाणु विकास की जो यात्रा है वो अपने आप को एक मील का पत्थर साबित कर दिया था। ठीक है, यानी कि कह सकते हैं कि विकास के क्रम में जब पोखरण टू तक हम पहुंचे तो भारत के लिए एक यह मील का पत्थर था। क्लियर हो गया? तो पोखरण टू के बारे में इतना जरूर लिख लें। अब नाभिकीय विकास की जब बात आती है तो आप किसकी बात करते हैं? आज जैसे प्रेजेंट सिनेरियो में देखते हैं बाईस न्यूक्लियर रिएक्टर हैं, सात परमाणु ऊर्जा संयंत्र हैं, उनमें से आठवां जैसे कि आप देखते हैं जैतापुर विवाद में है, तो इस दौरान आप उनका उल्लेख भी कर सकते हैं। किसका आप करेंगे? जितने भी न्यूक्लियर रिएक्टर सेंटर का, न्यूक्लियर रिएक्टर सेंटर, तो वो क्या क्या है? जैसे आपको पता है सबसे पहला क्या आया आपका, भले वर्ष आप स्थापना वर्ष ना भी लिखें लेकिन उनका क्रम जरूर लिखें। जैसे आपको पता है <coughs> 1969 में क्या आया, तारापुर आया, उसके बाद रावत भाट आया। अगर आप ईयर नोट करना चाहें तो 1969 में क्या है आपका, क्या आया, तारापुर आया। 1973 में क्या आया आपका, रावत भाटा। तीसरा आया आपका, देखते हैं इस प्रकार <coughs> कलपक्कम 1984 में आया, और उसके बाद देखते हैं नरोरा 1991, काकरापार 1992, कैगा वर्ष 2000 और कुडमकुलम वर्ष 2013। तो इस प्रकार जो परमाणु ऊर्जा संयंत्र है इनका स्थापना वर्ष है। तो अगर आप लिख सकते हैं तो बहुत अच्छा मैसेज जाएगा, क्योंकि विकास है तो परमाणु ऊर्जा का प्रसार का विकास कर रहे हैं आप, देख रहे हैं, ठीक है। तो ये विकास का ये चीज भी आप लिख सकते हैं। क्लियर हो गया। अब देखते हैं वर्तमान में जो नए आंकड़े क्या कहते हैं। नए आंकड़े में दो आंकड़े जरूर समावेश करें। पहला, कैगा परमाणु संयंत्र जो कहां पे, कर्नाटका में है, वो विश्व के इतिहास में पहला ऐसा कीर्तिमान स्थापित किया है। वो कीर्तिमान क्या है कि लगातार 941 डेज तक लगातार उसके यूनिट ने प्रोडक्शन किया है, जो किसी भी देश के द्वारा सर्वाधिक लंबे समय तक और सर्वाधिक मात्रा में एनर्जी प्रोडक्शन का एक रिकॉर्ड है। तो उसे जरूर समाहित करें क्योंकि ये हाल ही का current affairs का डेटा है। दूसरा महत्वपूर्ण पार्ट ये रखें कि वर्ष 2050 तक भारत अपनी कुल ऊर्जा जरूरतों का लगभग लगभग एक चौथाई भाग से भी ज्यादा, एक चौथाई भाग से भी ज्यादा क्या है, उसकी पूर्ति किससे करेगा, वह न्यूक्लियर एनर्जी से करने वाला है। तो ये दो आंकड़े जरूर समाहित करें। हालांकि आपको नवीकरणीय ऊर्जा लक्ष्य में अगर देखेंगे तो उसमें सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, ठीक है, तापीय ऊर्जा और आप लघु पन बिजली ऊर्जा जो है उनके अलग-अलग ऊर्जा के टारगेट हैं, जिसमें कितना टारगेट रखा गया है, 175 गीगावाट का टारगेट रखा गया है, जिसमें सोलर एनर्जी का 100 गीगावाट है, ठीक है, और विंड एनर्जी का 60 गीगावाट है। तो एनीवेज, तो ये जो क्वेश्चन है इसका विकास आप समझ गए हैं। आप उद्गम कहाँ, नींव किन्होंने रखा था, भाभा ने।
कार्यक्रम के जो तीन चरण थे वो तीन चरण को फिर से बताऊंगा। पहला चरण क्या था? यूरेनियम बेस्ड टेक्नोलॉजी था, जिसमें कि बॉइलिंग वाटर क्या है, शीतलक के रूप में कार्य करता था। और यह चूंकि यूरेनियम भारत में मिलता नहीं था, हम हमको इंपोर्ट करना पड़ता, आयात करना पड़ता, जो काफी कॉस्टली होता, इसलिए हम इसका अल्टरनेट या उसका एडवांस टेक्नोलॉजी ढूंढने की कोशिश किए। अब बात आती है सेकंड चरण में, जिसमें कि ट्रीटेड यूरेनियम और प्लूटोनियम का यूज किया गया और जिसमें शीतलक के रूप में क्या यूज किया गया, आपका सोडियम यूज किया गया। और तीसरे चरण की जब टेक्नोलॉजी बात करते हैं तो उसमें थोरियम बेस्ड टेक्नोलॉजी और यूरेनियम 233 टेक्नोलॉजी यूज की गई। फास्ट ब्रीडर रिएक्टर यूज किया जाता था, जिसे फिर से काफी चीजें उसमें क्या है, एडवांस टेक्नोलॉजी यूज होती है और ऊर्जा काफी परिष्कृत फॉर्म में मिलती है। तो इन सब रिएक्टर में कॉमन बात क्या है, सभी रिएक्टर क्या है, न्यूक्लियर फ्यूजन यानी कि नाभिकीय विखंडन पे आधारित होते हैं। ठीक है, पहली बार पहली बार न्यूक्लियर फ्यूजन पे, नाभिकीय संलयन पे आधारित भी नाभिकीय रिएक्टर बनाने की कोशिश की जा रही है भारत एवं सहयोगी राष्ट्रों के द्वारा फ्रांस में। ठीक है, तो इस प्रकार कुछ करंट एस्पेक्ट आप दे सकते हैं। चरण जो है वो स्टैटिक है, उसको कभी मत भूलिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है इसका। पोखरण के बारे में एक लाइन लिखें, मैं बताया वो जरूर लिखें। उसके बाद न्यूक्लियर रिएक्टर के जो क्रम है उनका जरूर उल्लेख करें। ठीक है, और उसके बाद current affairs के डेटा। अब उपयोगिता में बात आती है तो सीधा सीधा आप उपयोगिता में तीन चार पॉइंट लिख लें, क्योंकि आप इसमें जो है आपको 125 वर्ड्स के आंसर लिखने हैं। तो 125 वर्ड्स के अगर आंसर लिखेंगे तो आपको इसमें इन चीजों को देखने के बाद, जैसे अगर आप देखते हैं वो बात क्या है कि जो नवीकरणीय ऊर्जा है वो क्या है, नवीकरणीय ऊर्जा प्रदूषण कम फैलाते हैं या कहें तो बहुत ही कम फैलाते हैं। तो ये क्या है, ना, नाभिकीय ऊर्जा या न्यूक्लियर ऊर्जा क्या है, बेसिकली यह गैर परंपरागत है, भले अनवीकरणीय, भले नॉन रिन्यूएबल है, लेकिन गैर परंपरागत कहने का तात्पर्य, नॉन नॉन कन्वेंशनल कहने का तात्पर्य यह है कि यह भी क्या है, आपस में यह प्रोड्यूस टेक्नोलॉजी है। प्रोड्यूस टेक्नोलॉजी यानी एक नई टेक्नोलॉजी है और यह बिल्कुल भी मतलब कहना चाहिए पर्यावरण को काफी कम नुकसान पहुंचाता है। तो पहला क्या है, यह ग्लोबल वार्मिंग यानी वैश्विक तापन को कम करने में सहायक है, जरूर लिखें इसे, पहला उपयोगिता। दूसरी उपयोगिता, यह पर्यावरण हितैषी है, पर्यावरण को नुकसान काफी कम पहुंचाता है या कहें तो नहीं पहुंचाता। नहीं पहुंचाते ही वाली टेक्नोलॉजी तो थोड़े समय में आ जाएगी, लेकिन अभी काफी कम मात्रा में यह पर्यावरण को नुकसान पहुंचाता है, ये चीज लिख लें। तीसरी महत्वपूर्ण उपयोगिता जरूर लिखें, वह क्या है कि बहुत सारे ऐसे रेडियो एक्टिव ट्रीटमेंट या थेरेपी होती है जो हेल्थ केयर जो डिपार्टमेंट है उसमें काफ़ी क्रांति लाती है, या कहें तो हेल्थ केयर प्रोग्राम या स्वास्थ्य विभाग में यह काफ़ी मददगार साबित हो सकती है। ठीक है, ये तीसरा महत्वपूर्ण पार्ट है। चौथा महत्वपूर्ण पार्ट है, भारत की कुल ऊर्जा जरूरतों का एक महत्वपूर्ण भाग की पूर्ति किससे होने वाली है? नाभिकीय ऊर्जा से होने वाली है। जैसे मैंने बताया कि वर्ष 2050 तक एक चौथाई ऊर्जा जो है नाभिकीय ऊर्जा से आने वाली है। तो इस प्रकार इसका उत्तर इसमें भी जरूर समाहित कर लें। अब बात आती है इसकी अगले उपयोगिता के बारे में, और वो भी एक काफी आसान आसान सी उपयोगिता है कि नाभिकीय ऊर्जा अपने आप में काफी ज्यादा एफिशिएंट एनर्जी, एनर्जी है। कहें तो जैसे नाभिकीय विखंडन और नाभिकीय संलयन, ये दो क्रियाएं होती है इसमें। तो नाभिकीय संलयन में ज्यादा ऊर्जा प्रोड्यूस होती है रादर देन नाभिकीय विखंडन। मैं रिपीट करूंगा, nuclear fusion is more efficient than nuclear fission. नाभिकीय संलयन में ज्यादा ऊर्जा निकलती है नाभिकीय विखंडन की के तुलना में, कम से कम चार से पांच गुना ज्यादा ऊर्जा निकलती है। तो आने वाले समय में हम इसकी ओर बढ़ रहे हैं और ज्यादा एनर्जी हम इसकी पूर्ति जरूर करेंगे। और जैसा कि पता है, भारत में ऊर्जा एक ऐसा फॉर्म है या ऊर्जा की जरूरत एक ऐसी जरूरत है कि भारत जैसे पॉपुलस कंट्री में, ज़्यादा जनसंख्या वाले देशों में जब संसाधन की कमी आएगी तो यही नाभिकीय ऊर्जा काफ़ी मददगार साबित हो सकती है। तो इस प्रकार चार पांच पॉइंट आप लिख सकते हैं उपयोगिता के बारे में। अगर आंकड़े अगर पूछा जाए तो ये जरूर आंकड़ा लिख लें कि भारत कुल ऊर्जा जरूरतों का एक चौथाई भाग जो है आने वाले समय में नाभिकीय ऊर्जा से पूरा करने वाला है। थोड़ा सा आप इसका दूसरा कौन सा वाला पार्ट भी लिख सकते हैं कि जापान जैसे देश जो है फुकुशिमा घटना के बाद या यूक्रेन में जैसे आप देखते हैं, तो ये जो देश है जो नाभिकीय दुर्घटना जहां हो चुकी है तो उन देशों में धीरे धीरे क्या है इसके प्रति जो है उत्साह थोड़ा कम है। जैसे फुकुशिमा में काफ़ी सारे जो घटना होने के बाद जापान ने क्या किया है, बहुत सारे संयंत्र बंद कर दिए हैं और वो दूसरा अल्टरनेट सोर्स उसको ढूंढ रहे हैं। तो इस प्रकार थोड़ा बहुत आप लिख सकते हैं इसके बारे में, लेकिन शब्द सीमा का विशेष ध्यान रखें, ठीक है। तो इस प्रकार आप इसका स्केलेटल आप समझें विकास और उपयोगिता के बारे में। I hope ये आपको समझ आया होगा। ऐसे जितने भी स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने आंसर राइटिंग नहीं की है अगर इन तथ्यों को देखने के बाद भी आंसर राइटिंग करेंगे तो डेफिनेटली हम उसका आंसर चेक करेंगे और एक अच्छी आंसर राइटिंग की ओर उनको प्रेरित करेंगे। और ऐसे सभी स्टूडेंट जिन्होंने अभी आंसर राइटिंग नहीं की है, जल्द से जल्द इस प्लेटफॉर्म पे आएँ और आंसर राइटिंग जरूर करें। ठीक है, तो आप हमारे इन वीडियोस को लगातार देखते रहिए। अब बात करते हैं चौथा और महत्वपूर्ण पार्ट, ऊर्जा। प्रश्न आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ऊर्जा की बढ़ती मांगों को पूरा करने के लिए ऊर्जा क्षेत्र की चुनौतियों एवं संभावनाओं पर प्रकाश डालें। क्या है आप लिखा है, highlight the challenges and the possibility of the energy sector to meet the growing energy demands. देखो दोस्तों, इस प्रश्न को आप समझें, ये प्रश्न दीर्घ उत्तरीय है, 175 वर्ड्स हैं और यदि आप इसको समझने में गलती करेंगे तो आप ऑब्वियसली प्रश्न से बिल्कुल भटक जाएंगे। सबसे पहला, ऊर्जा की जरूरत क्या है, आप इसका पहला भाग है, भारत की बढ़ती ऊर्जा जरूरतों को पहला लिखें। दूसरा कि क्या-क्या चुनौतियां हैं उसको लिखें और क्या-क्या संभावनाएं हैं। ठीक है, ये तीन पार्ट में हम इसका आंसर राइटिंग करेंगे। तो आंसर राइटिंग करने के लिए आपको 175 वर्ड्स हैं, तो चाहें तो आप इसको तीन या चार पैराग्राफ में आप बांट सकते हैं। तो तीन चार, तीन या चार पैराग्राफ अगर आप इसमें बांटेंगे तो जैसे कि, अ, 175 वर्ड है तो 17 से 18 लाइन आएगी। 17 से 18 लाइन में अगर आते हैं तो आपका, अ, जो देखेंगे तो करीब, अ, सिक्स, सिक्स एंड सिक्स में आप तीन पार्ट में इसे डिवाइड कर सकते हैं और इस प्रकार इसका उत्तर आप सटीक तरीके से लिख सकते हैं। तो क्या होंगे, क्या होंगे इसके महत्वपूर्ण तथ्य, कौन-कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट फैक्ट इसमें शामिल हो सकते हैं, आइए उन बातों पर हम चर्चा करते हैं। देखिए, आ, इस प्रश्न को अगर आप देखेंगे गौर से तो मैंने जो तीन महत्वपूर्ण भागों में इसे विभाजित किया है, तो वो तीनों महत्वपूर्ण पा-, पार्ट को आप किस प्रकार आप ए, 175 वर्ड्स में आप लिखेंगे, तो ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले इसमें कुछ थोड़ा सा कुछ भूमिका या कुछ ऐसे, अ, चीज़ें आप लिख सकते हैं। जैसे मैंने स्टार्टिंग में कहा था कि ऊर्जा किसी भी देश के विकास का इंजन होती है। ऊर्जा संसाधन की पर्याप्त मात्रा उस देश के औद्योगिक विकास यानी इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होती है। और एक और इस प्रकार ऐसा लिख सकते हैं कि भारत जैसे देशों में भी ऊर्जा संसाधन जो है भरपूर मात्रा में उपलब्ध है, बट आवश्यकता किसकी है, एक अच्छी प्रौद्योगिकी, ऊर्जा प्रौद्योगिकी को इसमें इंप्लीमेंट करने की। तो ऊर्जा प्रौद्योगिकी के लगातार समावेश के द्वारा आज हम भारत की ऊर्जा जरूरतों को बिल्कुल पूरा कर सकते हैं। और जैसा कि आप विश्व परिदृश्य में देखा जाए कि पहले भारत ऊर्जा की आत्मनिर्भरता के मामले में काफी पीछे था। इस कारण विकास के क्रम में वह अपेक्षाकृत उतना तेजी से विकास नहीं कर पाया। उसके बावजूद भारत में जो है विकास की भरपूर संभावनाएं यहाँ पे समाहित हैं। तो इस प्रकार इसका उत्तर इस प्रकार देखिए, तीन महत्वपूर्ण भाग हैं। जैसे देखते हैं कि मांग, इसका मांग, इसकी चुनौतियां और इसकी संभावनाएं। इन तीन महत्वपूर्ण चीजों को अगर आप देखेंगे तो भारत में जनसंख्या का जबरदस्त दबाव है और जनसंख्या का दबाव यदि बढ़ता है तो न केवल ऊर्जा पे बल्कि हर वो संसाधन पे इसका प्रत्यक्ष रूप से प्रभाव पड़ता है। तो ऊर्जा को भी इसमें समाहित कर लें तो ऊर्जा बढ़ती जनसंख्या के कारण, बढ़ती जनसंख्या के दबाव के कारण जो है ऊर्जा संसाधन जो है उन पर भी दबाव ऑलरेडी आ चुका है। तो इसे इस प्रकार लिखें, जनसंख्या के दबाव के कारण भारत की ऊर्जा जरूरतें दिन प्रतिदिन काफी तेजी से बढ़ रही हैं। और भारत में अगर देखा जाए कि विश्व में जो ऊर्जा की मांग के हिसाब से भारत का कौन सा स्थान है, तो हाल ही प्रकाशित रिपोर्ट में इसे चौथा स्थान दिया गया है। तो भारत में ऊर्जा की मांग के अनुरूप भारत का चौथा स्थान है। और अगर आप देखें चूंकि जनसंख्या बढ़ रही है तो पर कैपिटा जो एनर्जी कंजम्पशन है, प्रति व्यक्ति जो ऊर्जा खपत है, उसमें भी क्या है, बढ़ोतरी दर्ज की गई है, 2.54% की बढ़ोतरी दर्ज की गई है। ठीक है, और उद्योगों को सबसे ज्यादा क्या है, ऊर्जा की मांग की आवश्यकता है। तो कुल मांग में ऊर्जा, उर, आ, कुल ऊर्जा की मांग में सबसे ब-, ज्यादा भाग किसका है, उद्योगों का है। तो इसे भी आप जरूर लिख लें। और आपको पता है कि अर्थव्यवस्था की क्या है, अर्थव्यवस्था की एक्चुअल में रीढ़ की हड्डी क्या है, यही ऊर्जा ही है। ऊर्जा अगर आप देंगे तभी कोई भी उद्योग या कोई भी ऐसा इंडस्ट्री खड़ा हो पाएगा। तो सिर्फ मैंने कोई भी पेरीफेरी को क्रॉस नहीं किया है, सिर्फ और सिर्फ मैं किसको लिखा हूं, मैं मांग को ही, मांग से संबंधित तथ्यों को ही लिखा हूं। तो इस प्रकार पहला पैराग्राफ आप ये लिख लें। दूसरा पैराग्राफ में जब चुनौतियों की बात आती है तो चुनौतियों की बात जैसे ही आती है तो याद रखना कि भारत के पास जो भी उपलब्ध तकनीक है, उपलब्ध टेक्नोलॉजी है, उसको अगर आप ध्यान से देखेंगे तो उसमें ये दिखेगा कि ज़्यादा से ज़्यादा हम ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोतों पर आश्रित ना होकर जो कन्वेंशनल या पुरानी जो परंपरागत तकनीक है उसी पे आश्रित है। तो जैसे कि हम कोल एनर्जी क्या है, एक ठोस ईंधन है और कोल एनर्जी पर हम ज़्यादा आश्रित हैं। तो कोल एनर्जी का देखें, अगर आप कोल एनर्जी, इसके अलावा आप देखें ओवरऑल अगर आप परंपरागत ऊर्जा का कुल वितरण देखते हैं भारत में, तो उसमें देखेंगे अगर आप ये पाई चार्ट देख पा रहे होंगे 63.84% सिर्फ हम किससे लेते हैं, सिर्फ तापीय ऊर्जा, थर्मल एनर्जी, और वो क्या है, कोल है या इस प्रकार के दूसरे पेट्रोलियम या बाकी चीजों से यह मिलता है। ये सिर्फ परंपरागत सोर्स ऑफ एनर्जी है, ठीक है। अब देखेंगे जो नवीकरणीय या रिन्यूएबल एनर्जी के जो, आ, जो स्रोत हैं जो हमको ज्यादा होने चाहिए उसकी मात्रा कितनी है, केवल 21.12% है, ठीक है। और पन-, स्मॉल हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट जो देखते हैं तो 13.9% है। और ये जो देखते हैं नाभिकीय ऊर्जा, जो इसके पहले वाले प्रश्न में हमने डिस्कस किया कि हमारा नाभिकीय ऊर्जा में विकास अपेक्षाकृत नहीं हुआ है क्योंकि हमारे पास टेक्नोलॉजी बाद में आई, तो नाभिकीय ऊर्जा में केवल one point nine पर, नाइन फाइव परसेंट ही हम क्या है वास्तव में हम, अ, उतनी, अ, प-, परसेंट एनर्जी जो है प्रोड्यूस कर पाए हैं। तो चुनौतियों में क्या लिखेंगे? चुनौतियों में ऐसी तकनीक हमारे पास जो है अभी तक नहीं आई है जो नवीकरणीय ऊर्जा को का भाग यानी कि गैर परंपरागत ऊर्जा का भाग काफी मात्रा में बढ़ाए। तो हम, हम अभी भी निर्भरता किसकी है? परंपरागत स्रोतों पर ही निर्भरता है, समझ रहे हैं। अब देखते हैं दूसरी चुनौती क्या है। दूसरी चुनौती यह है कि यह बिल्कुल भी पर्यावरण हितैषी नहीं होता। कौन सा? जो परंपरागत स्रोत होता है और ऊर्जा की जरूरतों को पूरा करने के लिए हम क्या है, वो पर्यावरण के नियमों का उल्लंघन करते हुए काफी मात्रा में हम क्या करते हैं, इसको नुकसान पहुंचाते हैं और हमको यह इसका जो दुष्परिणाम है काफी बाद में दिखता है, ठीक है। तो आपको देखते हैं कि इससे, इससे क्या है, चुनौती आ रही है, पर्यावरण को गंभीर नुकसान पहुंच रहा है और उसका कोई ऐसा ऑल्टरनेटिव सॉल्यूशन अभी तक हम नहीं निकाल पाए हैं। दूस-, अ, तीसरा महत्वपूर्ण चुनौती क्या है, जितनी भी उपलब्ध तकनीक है वो सभी तकनीक ऊर्जा जरूरतों को पूरा करने के लिए काफी महंगी है। जैसे एग्जांपल के तौर पे लूं, चाहे तकनीक कोई सा भी हो, मैं नवीकरणीय अनवीकरणीय से अलग हट के बात कर रहा हूं। जैसे बात आती है फोटोवोल्टिक सेल, वो क्या है, सोलर एनर्जी को इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट करता है। अब यह जो सौर पैनल है वो बेसिकली मेड किससे बने होते हैं, सिलिकॉन या अति शुद्ध फॉर्म पॉलीसिलिकॉन से बने होते हैं और वो काफी महंगे होते हैं, वो तकनीक भी काफी महंगी होती है। लेकिन खुश की, खुश होने की बात यह है कि हाल ही के दिनों में एक नई तकनीक भी ईजाद की गई है जिसमें कि यह कहा गया कि जो सौर पैनल है उसके, उसकी जो मैन्युफैक्चरिंग है उसकी, आ, जो कुल, आ, जो क्या कहना चाहिए, उसके कुल खर्च हैं वो काफ़ी कम होते जा रहे हैं। तो कुल मिला के अगर वो कम होता है तो नवीकरणीय ऊर्जा बढ़ने वाला है, याद रखिएगा।
आयात बढ़ना वाला पार्ट मैंने ऑलरेडी बताया, फिर से रिपीट करूंगा कि भारत में कुल ऊर्जा जरूरतों को पूरा करने के लिए भारत में पर्याप्त मात्रा में कोल या कोयले के भंडारण होने के बावजूद हमको इसको आयात करना पड़ रहा है और ये पिछले फाइनेंशियल ईयर से नाइन परसेंट का ग्रोथ दिख रहा है इसमें। तो इसका क्या आशय है? इसका आशय यह है कि हम अपनी ऊर्जा जरूरतों को पूरा नहीं कर पा रहे हैं और हमको आयात करने की आवश्यकता पड़ गई है। सोचिए, ऐसी तकनीक होती तो हम क्या आ, हमको आयात करने की जरूरत पड़ती? क्या हम नवीकरणीय ऊर्जा रिन्यूएबल एनर्जी को ज़्यादा बनाते तो क्या हमको इंपोर्ट करने की जरूरत पड़ती? नहीं पड़ती। बट इसका परसेंटेज बढ़ रहा है, भूलिएगा मत। तो परसेंटेज बढ़ रहा है मतलब हम अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए पूरी तरह से हम अभी भी तैयार नहीं हुए हैं, ठीक है। तो ये आप कुछ चार पांच पॉइंट मैंने बताया। उसके बाद संभावनाओं में तो पूरा ऐसे लिखा जा सकता है। संभावनाओं पे ऊर्जा की असीम संभावनाएं। क्यों? आप जब एक ऐसे देश में रहते हैं जो उष्णकटिबंधीय है, जहां पे सनलाइट क्या है रेगुलर काफ़ी मात्रा में साल के कई महीनों तक काफ़ी मात्रा में यहाँ पड़ती है, तो यहाँ पे ऊर्जा की असीम संभावनाएं। तो ऊर्जा केवल सौर ऊर्जा की बात मत करिए, सौर ऊर्जा तो है ही, भारत के में देखेंगे तो सौर ऊर्जा की असीम संभावनाएं, तो इसमें जो प्रमुख योगदान अगर दे रहे हैं आप देखेंगे तो राजस्थान है आपका, अभी जो हाल ही में लद्दाख एरिया में है, साउथ के कुछ प्रदेश हैं क्योंकि वहाँ पे भी गर्मी पड़ती है, तो आपको यहाँ पे उन प्रदेशों का नाम उल्लेखित करना हो सकता है। विंड एनर्जी में आप देखें तमिलनाडु, कर्नाटक एक काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान जो है अदा कर रहे हैं, उनका नाम आप लिख सकते हैं पवन ऊर्जा में। और पवन ऊर्जा, सौर ऊर्जा, याद रखिए इन दोनों का योगदान काफ़ी ज़्यादा है। अगर आप इधर देख पा रहे होंगे, हम अगले आने वाले समय में जो फोरकास्ट किए हैं 175 गीगावाट सिर्फ और सिर्फ किससे, नवीकरणीय ऊर्जा रिन्यूएबल एनर्जी से करेंगे तो उसमें 100 गीगावाट जो है सौर ऊर्जा का, 60 गीगावाट पवन ऊर्जा का, बायो पावर का 10 गीगावाट और छोटी पन बिजली यानी कि स्मॉल हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट का 5 गीगावाट, साथ ही साथ न्यूक्लियर एनर्जी का भी एक काफी महत्वपूर्ण स्थान इसमें दिया गया है। तो कुल ऊर्जा जरूरतों को पूरा करने के लिए आप देख पा रहे होंगे रिन्यूएबल एनर्जी काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। तो आप यहाँ पे देखेंगे कि आपको यहाँ पे इन एनर्जी का सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, स्मॉल हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट, ठीक है, आ, इन सभी का या न्यूक्लियर पावर प्लांट्स का, न्यूक्लियर एनर्जी का आप भरपूर रूप से यहाँ पे उनकी संभावनाओं को प्रस्तुत करें। और जैसे कि मैंने बताया भी, आने वाले समय में आ, जो है न्यूक्लियर एनर्जी भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, लगभग देश की कुल ज़रूरतों का लगभग लगभग एक चौथाई भाग भी हो सकता है, तो ऊर्जा मंत्रालय की रिपोर्ट के अनुसार। तो इन सब बातों का यहाँ पे उल्लेख जरूर करें। और नवीकरणीय ऊर्जा लक्ष्य आप लिखिए अलग से, और उनके बाद ये ये क्या है, ये डेटा को वहां पुट कर दें।
तो इस प्रकार अगर देखेंगे तो उसकी मांग को हमने लिखा कुछ शब्दों में, उसकी चुनौतियों को हम लिख सकते हैं यहाँ पे, और भविष्य की ऊर्जा में आप हाइड्रोजन को भी शामिल कर सकते हैं क्योंकि इसे ही फ्यूचर का एनर्जी कहा जाता है, भविष्य का ईंधन हाइड्रोजन को कहा जाता है। आपको बता दूं दोस्तों कि जितने भी न्यूक्लियर रिएक्टर होते हैं वो बेसिकली किस पे बेस्ड होते हैं? न्यूक्लियर फ्यूजन पे, नाभिकीय विखंडन पे। पहली बार फ्रांस में न्यूक्लियर फ्यूजन यानी कि नाभिकीय संलयन पे आधारित क्या है न्यूक्लियर रिएक्टर बनाने की कोशिश की जा रही है। तो काफी ज्यादा ये डेवलप किया जा चुका है। तो ऑलरेडी ये इस प्रकार भविष्य के ईंधन के रूप में हाइड्रोजन को लिखें, न्यूक्लियर रिएक्टर के नए एस्पेक्ट को भी लिख सकते हैं आप। और ही एक महत्वपूर्ण बात इसमें भी आप ऐड जरूर कर लें, ऊर्जा जरूरतें को और जैसे और इनके बहुत सारे ऊर्जा के एस्पेक्ट भी लिख सकते हैं, जैसे कि solar, solar thermal energy, ocean energy, ठीक है, टाइडल एनर्जी, ये ऐसे नए फॉर्म है ऊर्जा के जहां पे भी ऊर्जा की काफी ज्यादा संभावनाएं हैं। तो इस प्रकार संभावनाओं पर आप अग-, अगला पैराग्राफ जो छह लाइन मैंने बताया था वो छह लाइन आसानी से पूरा कर सकते हैं। ऑल्दो अगर ये एक ऐसा टॉपिक है पूरा ऐसे लिखा जा सकता है, ऐसे लिखेंगे तो आप फिर उसके अलग ही अनुरूप हो सकते हैं, इलाबरेट कर सकते हैं आप उसकी भूमिका और अलग-अलग ऊर्जा के रूप पे उनकी ऊर्जा मांग, उनका ऊर्जा का जो संसाधन है और उन संसाधनों के अनुरूप हम ऊर्जा लक्ष्यों को किस प्रकार पा सकते हैं उन पे लिख सकते हैं आप। उसके बाद आप देख सकते हैं कि नए-नए जो तकनीक आ रहे हैं उन तकनीक को आप शामिल कर सकते हैं और उसके बाद अंतिम रूप से उसका निष्कर्ष या कंक्लूजन लिख सकते हैं। I hope ये आपको, अ, जो, जो डिस्कशन हुआ है आपको काफ़ी हेल्प मिला होगा। ऐसे सभी स्टूडेंट जो अभी तक, अ, आंसर राइटिंग नहीं किए हैं, अगर आप आंसर राइटिंग इस डिस्कशन के बाद भी अगर आप उसमें अपलोड करेंगे तो डेफिनेटली हम उसको रिव्यू करेंगे और आप अच्छे आंसर लिखे हैं कि नहीं डेफिनेटली हम कमेंट करेंगे। पेशेंस से आप पूरे डिस्कशन को आपने देखा, इसके लिए आप सभी का धन्यवाद। और आपको मैं पुनः आग्रह करूंगा कि मेंस, अ, जो एग्ज़ाम का प्रिपरेशन है, मेंस के एग्ज़ाम के प्रिपरेशन में जब तक आप इफेक्टिव आंसर राइटिंग नहीं करेंगे तो आप कितना भी जान लें, कितना भी आप ज्ञानी हो जाएं, तो जब तक आप उसको शब्दों के अनुरूप, शब्दों में, अ, कागजों में उसके आपके अनुरूप नहीं उतार पाएंगे तो आपको अपेक्षाकृत नंबर नहीं मिलेंगे। तो धीरे-धीरे परफेक्शन आता है, शुरुआत में गलतियां करेंगे, धीरे-धीरे धीरे-धीरे आप अच्छे आंसर राइट की ओर चलेंगे। तो एक सरल सा टॉपिक आज हमने देखा ऊर्जा प्रौद्योगिकी का, और आने वाले, अ, जो लेक्चर्स में, दूसरे वीडियोस में हम दूसरे टॉपिक्स पे आगे बढ़ेंगे। तो मिलते हैं हम अगले हमारे वीडियो लेक्चर पे। Thank you so much.
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए competition community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।